नमस्कार साथियों, चलिए तो हम लोग बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के बारे में। तो इस लेक्चर में बात करते हैं हम लोग मध्य प्रदेश के प्रमुख लोकगीत, पर्व एवं मेले। ये सभी मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे, लोकगीत, पर्व और मेले। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग निवाड़ अंचल की। तो लोक गायन की शैलियाँ देखते हैं। तो इसमें निवाड़ में देखते हैं नेवाड़ी लोकगीत, संत सिंगाजी गायन, निर्गुड़िया गायन, नामपंथी गायन, मासांडिया गायन, गरबा या गरबी, गबलन गायन, फाग गायन, कलगी तुर्रा, संजा गीत गायन। लोक नृत्य की बात करें तो गढ़गौर नृत्य, काठी नृत्य, फिफरिया नृत्य, पांडला नृत्य नाच, आड़ा खाड़ा नाच, डंडा नाच। लोक नाट्य की बात करें तो गम्मत। ठीक है, अब बात करते हैं मालवा अंचल की। तो लोक गायन की शैलियाँ की बात करें तो मालवी लोकगीत, भरथरी गायन, भोफे गायन, निर्गुड़ी भजन गायन, संजा गीत गायन, हीड़ गायन, परब त्योहार संगीत, बरसाती बरता। लोक नृत्य की बात करें तो मटकी नाच, आड़ा खाड़ा, रजवाड़ी नाच, गरबा नाच मूलतः गुजराती। लोक नाट्य की बात करें तो माच राजकीय नाट्य। बुंदेलखंडी लोक गायन की शैलियों की बात करें तो बुंदेलखंडी लोकगीत, आहला गायन, भोला गीत या बम्बुलिया फाग गायन, बिरायटा गायन, देवारी गायन, जगदम्बे का पूरा पुरावा। अब लोकगीत की बात, लोक नृत्य की बात करें तो राई नृत्य, सहरा नृत्य, कानड़ा नृत्य, बधाई नृत्य, ढिमरिया नृत्य, अखाड़ा नृत्य, नौटंकी मूलतः उत्तर प्रदेश की। लोक नाट्य की बात करें तो सुहाग और रागनी। फिर बघेलखंड लोक गायन की बात करें तो बघेली लोकगीत, बसवा देवा गायन, बिरहा गायन, विदेशिया गायन, फाग गायन। लोक नृत्य की बात करें तो बिरहा या अहिरियाई नृत्य, राई नृत्य, केहरा नृत्य, दादरनाथ नृत्य, कलसा नृत्य, केमाली नृत्य। लोक नाट्य की बात करें तो मनसुखा, हेगोला, जिंदवा, लकड़बग्गा और रास। अगला है छाहोर। ठीक है, तो ये सभी थे निवाड़ अंचल और लोक गायन, लोकगीत, लोक नृत्य, लोक नाट्य। अब बात करते हैं हम लोग लोक गायन की।
क्या देखते हैं? लोक गायन। तो गायन का नाम, संबंधित क्षेत्र, आदिवासी विशेषताएं और उपयुक्त वाद्य यंत्र। तो सबसे पहले बात करते हैं कलगी तुर्रा। तो ये निवाड़ क्षेत्र में गाया जाता है, शिव पार्वती को समर्पित है, चंग इसका वाद्य यंत्र है। फिर है फाग। तो फाग निवाड़ क्षेत्र में गाया जाता है होली के अवसर पर। गरबा ये निवाड़ में गाय से संबंधित है। इनकी तीन शैलियाँ हैं, गरबा, गरबी, गबलन। ताल की थाप है इसके वाद्य यंत्र। मसान्या ये निवाड़ क्षेत्र में होता है, मृत्यु गीत है ये। निर्गुड़िया या नारदीय ये निवाड़ क्षेत्र का है, निर्गुण ब्रह्मा की उपासना में। इसका वाद्य यंत्र है एक तारा खंडताल। भरतरी ये मालवा क्षेत्र का है। नाथ संप्रदाय के लोग चिंकारा भरथरी गाथा कथा गाते हैं, चिंकारा इसका वाद्य यंत्र है। साझा गीत ये मालवा का है। मूलतः मालवा मालनवा की किशोरियों का पारंपरिक गायन है। तेजाजी का कथा गायन तो ये मालवा का है। वीरोचित गायन कार्यों का बखान है इसमें। हीड़ गायन ये मालवा का है, श्रावण के महीने में गाया जाता है। बरसाती वर्ता ये मालवा का है। ऋतु कथा गीत वर्षा ऋतु में। लावनी ये मालवा निवाड़ का है। निर्गुड़ी दास ने गीत है। रेलो गीत ये मुड़िया सिंह मारडी भील जनजाति से संबंधित है। युवक युवतियाँ का गीत है ये। चौकड़िया फाग ये बुंदेलखंड का है। ईश्वरी की रचनाओं का गायन है। आला बुंदेलखंड में गाया जाता है। वीर रस का प्रधान काव्य है। आगे बात करते हैं भोला गीत या बबुलिया लमटेरा गीत। तो ये बुंदेलखंड में वाचिका परंपरा का मधुर गीत है। नर्मदा स्नान जाते समय गाया जाता है। विराह एटा बुंदेलखंड में कथा गायन शैली है। दीवारी गायन ये बुंदेलखंड में। दोहो गायन शैली है। जगदेव का पुरावा ये बुंदेलखंड में गाया जाता है। भजन शैली का गायन है। बसदेवा गायन ये बघेलखंड में। कथाओं और गाथाओं का गायन। विरहा गायन ये बुंदेलखंड में। सवाल जवाब शैली में। चुटकी पैजर सारंगी इसके वाद्य यंत्र हैं। ठीक है। फाग, फाग कहाँ गाई जाती है? बुंदेलखंड में। नगाड़ों पर फाग गायन होती है। हरदौली की मनौती ये बुंदेलखंड बघेलखंड में। यह वीरता का गीत है। विदेशिया गायन बघेलखंड में जंगल या सुनसान जगह पर गाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं हम लोग यही लोक नृत्य के बारे में।
मेवाड़ के लोक नृत्य की बात करें तो गणगौर नृत्य, गणगौर मेवाड़ का धार्मिक लोक नृत्य है। चैत मास में पार्वती के प्रतीक गणगौर देवी की मूर्ति के आराधना ढोल और थाली की थाप से। काठी पार्वती की तपस्या से संबंधित मातृपूजक नृत्य। डाक काठी का मुख्य वाद्य नर्तकी की वेशभूषा बना। काठी का प्रारंभ देव प्रबोधिनी एकादशी से विश्राम महाशिवरात्रि तक। फफारिया, फफारिया यहाँ एक सामूहिक नृत्य है जिसमें स्त्री पुरुष पुंगी बजाते हुए नृत्य करते हैं। माडल्या, माडल्या स्त्री नृत्य है जिसमें डसेल की थाप पर विभिन्न शारीरिक मुद्राओं की अभिव्यक्ति होती है। आखा खाड़ा, ये मेवाड़ में जन्म मुंडन विवाह अवसर पर आखा खाड़ा नृत्य किया जाता है। डंडा नाच, चैत बैसाख में कृषक डंडा नाच करते हैं। अगला है मालवा के नृत्य। मटकी, मटकी मालवा का अत्यंत लोकप्रिय नाच है। डोल की विशेष ताल पर। पतंग नाच कहरवा दादरा पर नृत्य किया जाता है। बुंदेलखंड के नृत्य तुराई, शौर और श्रृंगार दोनों मनोवृत्तियों का समावेश है इसमें। केंद्र में बेड़नी नर्तकी गति देने का काम, मृदंग वादक, सामाजिक विद्युपताओं पर खुलकर चोट होती है। सैरा नृत्य, सैरा नृत्य गणगौर के अवसर पर किया जाता है। यह गुजरात में होने वाले डांडिया नृत्य से मिलता है। यह नृत्य भी बुंदेलखंड में प्रचलित है। सावन माह में कजली तीज के अवसर पर आंगनों में नाचकर कृष्ण लीलाओं से संबंधित नृत्य में ढोलक, टिमकी, मंजीरा, मृदुग, बांसुरी वाद्य। कनाड़ा नृत्य यहाँ के धोबी समाज में शुभ अवसर पर किया जाता है बुंदेलखंड में। फिर अगला जवारा, ये बुंदेलखंड में समृद्धि के उत्सव पर जवारा नृत्य मनाया जाता है। डीमर थाई नृत्य शादी ब्याह नवदुर्गा के अवसर पर। फिर है बधाई, बधाई कब? बधाई बुंदेलखंड में के ग्रामीण अंचलों में शादी ब्याह के अवसर पर बधाई नृत्य होता है। बघेलखंड के नृत्य के बारे में बताएं तो बिरहा, बघेलखंड बिरहा नृत्य अहिराई किया जाता है। इसमें स्त्री पुरुष सवाल जवाब करते हैं। केहरा स्त्री पुरुष का संयुक्त नृत्य है। बांसुरी की धुन महत्वपूर्ण है इसमें। दादरा नृत्य ये कोल को आवार कहार जाति में दादरा नृत्य प्रसिद्ध है, जिसमें स्त्री पुरुष दोनों भाग लेते हैं। कलासा अहीर गडरिया आदि जातियों में सिर कलश रखकर कलसा नृत्य किया जाता है। केमाली नृत्य केवाली नृत्य को साजन सजनी नृत्य भी कहते हैं। केमाली गीत जवाब शैली में होते हैं। अब बात करते हैं जनजातियों के नृत्य। कर्मा मंडला क्षेत्र में कर्मा नृत्य गीत करम देवता को रिझाने के लिए विजय दशमी से शुरू होकर वर्षा के आगमन तक मंडला के बेगा और गोंडों का प्रमुख नृत्य वाद्ययंत्र मांदर है। आगे बात करते हैं क्या दशहरा। दशहरा और ददरिया बैगा आदिवासियों के त्यौहार दशहरा और ददरिया क्रमशः सामाजिक व्यवहार की कलात्मक और प्रेम संबंधों की भावना प्रधान अभिव्यक्ति है। ददरिया मंडला का प्रमुख नृत्य है। फिर है चटका कोरा नृत्य, कोरकू आदिवासियों का नृत्य है, निवाड़ में प्रचलित है। रीना नृत्य बैगा तथा गोंड स्त्रियों का दीपावली के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य है। विमला नृत्य बेगा जनजातियों में प्रेम प्रसंग पर आधारित है। भगौरिया हाट ये भीलों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। गोचो नृत्य ये गौड़ों द्वारा किया जाता है। बार नृत्य ये कमर आदिवासियों द्वारा किया जाता है नृत्य। लहरी नृत्य कंजर बंजारों एवं शहरियों लोगों द्वारा नृत्य किया जाता है। परधोनी नृत्य विवाह अवसर पर बेगा आदिवासियों द्वारा बारात की अगवानी के समय किया जाता है। बदेरी नृत्य ग्वाला और गुर्जर जातियों के द्वारा किया जाता है। फिर है अगला है भगौरिया। संपूर्ण भील क्षेत्र में मनाया जाने वाला भगौरिया होलिका दहन से 7 दिन पूर्व प्रारंभ होता है। झाबुआ का भगौरिया विशेष आकर्षण का केंद्र होता है। भगौरिया में 3 मुख्य दिन होते हैं। प्रथम दिन गुगलिया हाट, दूसरा भगारिया हाट, भगौरा देवता की पूजा की जाती है और तीसरे दिन मेला वीरान हो जाता है जिसे उजड़िया कहते हैं। तरताली कमर जाति का यह नृत्य 2 या 3 स्त्रियों के द्वारा किया जाता है। अहरी नृत्य ग्वालियर की यादव, ग्वाला, रावत, राउत, बरेडी जाति द्वारा किया जाता है। परधौनी परधौनी नृत्य बेगा जनजाति का एक काला प्रधान नृत्य है जो विवाह के अवसर पर किया जाता है। लहंगी नृत्य लहंगी श्रावण मास में किया जाने वाला सहरिया का समूह नृत्य है। दुलदुल घोड़ी दुलदुल घोड़ी राजस्थान का मूल नृत्य है। ग्वालियर, गुना, शिवपुरी में ढोल, नगड़िया, झीका तथा मसक वाद्य से होता है के साथ। फिर अगला है हमारा भारिया भड़म सैतम नृत्य। भारिया आदिवासियों का यह नृत्य समूह है जिसमें अनेक नृत्य किए जाते हैं। सैतम महिलाओं करती हैं। सरहुल नृत्य उरांव जनजाति द्वारा सरई वृक्ष के चारों ओर चैत मास पूर्णिमा को किया जाता है। बांस गीत, यह मूलतः एक गाथा गायन है। इसमें मोटे बांस के लगभग 1 मीटर लंबे वाद्य को बजाया जाता है, इसी कारण इसे बांस गीत कहा जाता है। प्राय राउत जाति के लोग गाते हैं इसमें। खम्भ स्वांग कोरकू जनजाति का नृत्य जिसे दीपावली के बाद मेघनाथ स्तंभ के पास किया जाता है। अब बात करते हैं लोक शिल्प की, तो मिट्टी शिल्प झाबुआ मंडला बैतूल में, काष्ठा शिल्प कोरकू मृतक स्तंभ मंडों भीलों के लात्मक दिवांड्या, गुड़िया शिल्प ये नई पुरानी रंगीन चिंदियों और कागजों से गुड़ियाएँ झाबुआ तो भीली गुड़िया का केंद्र बन। श्रीमती बातोबाई गुड़िया शिल्प की श्रेष्ठ कलाकार हैं। फिर है खराद कला, मध्य प्रदेश में श्योपुर कला, बुदनी घाट, रीवा, मुरैना खराद कला के प्रतिष्ठित केंद्र हैं। बांस शिल्प बालाघाट इसका प्रमुख केंद्र है। छिपा शिल्प बाग, कूची, मनावर, बदनावर, गोगांव, खिराला, उज्जैन। छिपी शिल्प के पारंपरिक केंद्र उज्जैन का छिपा सिल्क भैरूगढ़ नाम से विख्यात है। महेश्वर साड़ी, महेश्वर साड़ी उद्योग कला को स्थापित करने का श्रेय प्रसिद्ध शासिका अहिल्याबाई को जाता है। चंदेरी की साड़ी, चंदेरी में बनने के कारण इस साड़ी का नाम चंदेरी साड़ी पड़ा। भारत भवन न्यास का पठन, शासन द्वारा अगस्त 2008 में भारत भवन में न्यास के निर्देशक के रूप में पंडित जसराज गायन तथा सदस्यों के रूप में सुश्री हेमा मालिनी शासकीय नेत्र, श्री अमृत बेगड़ चित्रकला और साहित्य, गोकुल महाराज, श्री रमेश पतंगे दलित रचनाक्रम और श्री राजदत्त फिल्म और रंगमंच को न्यासी के रूप में मनोनीत किया गया था। मध्य प्रदेश के प्रमुख पर्वों की बात करें तो गढ़गौर मालवा अंचल का है, सांझा बुंदेलखंड का अंचल है का है ये पर्व, घड़लिया ये समूचे मध्य प्रदेश में, सुआटा बुंदेलखंड का अंचल में मनाया जाता है, नीरजा मालवा में, हरेली मालवा एवं बुंदेलखंड का, भगौरिया झाबुआ धार जिले में भील जनजाति का, नवान ये बुंदेलखंड में, रत त्रवा मंडला जिले में बैगा आदिवासियों द्वारा, लारू काज ये गोंडों द्वारा नारायण देव के सम्मान में। अब बात करते हैं हम लोग प्रमुख मेलों के बारे में। प्रमुख मेले देखते हैं मध्य प्रदेश के।
तो ये मेले के नाम हो गए, ये समय अवधि हो गई और स्थान जहाँ लगते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं बाबा गरीबनाथ, चैत माह में, मार्च अप्रैल में ये लगता है अवंतीपुर बड़ौदिया आगर में। नानाजी मेले का नाम है पुर आघन माह नवंबर दिसंबर में लगता है। पोरसा गांव मुरैना में लगता है। बरमान ये पौष माह में मकर संक्रांति से 13 दिन तक जनवरी में ये नरसिंहपुर में लगता है। कुंडेश्वर प्रतिवर्ष शिवरात्रि, मकर संक्रांति व बसंत पंचमी पर शिव मंदिर पर। तेजाजी ये भाद्र माह में अगस्त दिसंबर में। भामाबाव गांव गुना में। सिंगाजी कुंवार माह में एक सप्ताह तक अगस्त सितंबर में। पिपल्या गांव।
अगला कौन सा है? जागेश्वरी। जागेश्वरी का मेला ये चैत माह में लगता है, चंदेरी गुना में लगता है। ठीक है। अगला है सिंहस्थ, ये 12 वर्षों में लगता है और उज्जैन में लगता है। ठीक है। हीरा भूमिया का मेला ये भाद्र माह में लगता है, अलग अलग तिथियों में लगता है और ग्वालियर व गुना में लगता है। कान्हा बाबा ये शिवरात्रि और गुरु पूर्णिमा को लगता है, सोडलपुर होशंगाबाद में लगता है। बड़ौनी का मेला ये शिवरात्रि व गुरु पूर्णिमा को लगता है, बड़ौनी दतिया में लगता है। महामृत्युंजय का मेला है, ये बसंत पंचमी और शिवरात्रि को लगता है, रीवा में लगता है। सनकुआ मेला ये कार्तिक पूर्णिमा से 15 दिनों तक लगता है होशंगाबाद में। रामजी बाबा का मेला ये कार्तिक माह का 7 दिवसीय मेला है, मंधाता खंडवा में लगता है। कालूजी महाराज ये पिपल्या खरगोन में लगता है। अमरकंटक का मेला ये शिवरात्रि पर लगता है, अमरकंटक खरगोन में। जल बिहारी ये अक्टूबर माह का 10 दिवसीय मेला है, छतरपुर में लगता है। सोनगिरी ये चैत में एकम से पंचमी तक लगता है, सोनगिरी दतिया में लगता है। शारदा माँ ये मेहर सतना में लगता है। अगला है माघ घुघेरा, ये शिवरात्रि पर 15 दिनों तक लगता है और ये लगता है भैरवनाथ सतना में। रामलीला ये माघ माह में जनवरी फरवरी में, भांडेर दतिया में। रावतपुरा ये लहार भिंड में। रतनगढ़ दीपावली की दोष के दिन ये रतनगढ़ दतिया में लगता है। चांदी देवी ये प्रत्येक परिवार को।
घोघरा गांव दतिया में लगता है। डनान भगवान ये प्रत्येक रविवार को, ये प्रत्येक रविवार को। उन्नान में दतिया में। पीर बुधान ये भाद्र माह में एक दिवसीय है, अगस्त सितंबर में, गांव साबिरा शिवपुरी में लगता है। धमौनी ऊर्स बाबा मस्तान शाह वाला बाली दरगाह का मेला अप्रैल मई में लगता है, 15 दिनों तक, धमौनी सागर में। बाबा शहाबुद्दीन औलिया का उर्स ये फरवरी में लगता है, नीमच में। अब बात करते हैं हम लोग मध्य प्रदेश की बोलियों के बारे में। ये बोलियां हो गई, ये जिले हो गए। तो बुंदेलखंडी, बुंदेलखंडी कहाँ कहाँ बोली जाती है? अशोकनगर, दतिया, गुना, शिवपुरी, मुरैना, सागर, छतरपुर, दमोह, पन्ना, विदिशा, रायसेन, होशंगाबाद, नरसिंहपुर, सिवनी, छिंदवाड़ा, बालाघाट। निवाड़ी कहाँ बोली जाती है? बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, धार, देवास, बड़वानी, झाबुआ, इंदौर। बघेलखंडी रीवा, सतना, शहडोल, उमरिया में। मालवी सीहोर, नीमच, रतलाम, मंदसौर, शाजापुर, आगर, झाबुआ, उज्जैन, देवास और इंदौर में। ब्रजभाषा कहाँ बोली जाती है? भिंड, मुरैना, ग्वालियर में। कोरकू ये बैतूल, होशंगाबाद, छिंदवाड़ा, खरगोन में। भीली ये रतलाम, धार, झाबुआ, खरगोन एवं अलीराजपुर में। गोंडी ये बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, होशंगाबाद में। अब बात करते हैं हम लोग आदिवासी देवताओं के बारे में। तो आदिवासी देवता ये जनजाति हो गई, ये देवता हो गए उनके। तो भील, भील के हैं शीतला, अंबिका, पाठर, बिराह। बेगा, बेगा जनजाति बूढ़ा देव, धरती माता, घनश्याम, ठाकुर देव, नारायण देव, बागदेव, भीमसेन, पनिहारी, रातमई, लोहासुर, माता होला, नर्मदा माई। गौड़ जनजाति नारायण देव, गराहा, मुर्टकी, दूलापेन, बरिया जैन, नैन, होले राव, ये इनके देवता है गौड़ के। तो चलिए दोस्तों, ये थे हमारे मध्य प्रदेश के लोकगीत, पर्व और मेले।